आप सभी का स्वागत हैं आज हम निती निर्देशक तत्य के बारे में पढ़ेंगी यह भागचार के तहत आता है और इसमें अनुझ छेत्ती से लेकर अनुझ इकावन तक इसमें सामिल किया गया है पहले तो यह जानिय के निती निर्देशक कहां से लिया गया है देखे निती निर्देशक तत्व को आयरलेंड के समिधान से लिया गया है और इसे कानूनी अधिकार नहीं है इसमें कल्यान कारी बाते की गई है अर्थात व्यक्ति को समाजिक आर्थिक राजनितिक करेगा यह इसमें कहा गया है यानि इसके तहट अनुछे 36 से 51 तक में आता है और इसके तहट यह भागचाल में रखा गया है इसको आयर लेंड के समीधान से लिया गया तथा निती निर्देशक्तत को लागु करवाने के लिए हम किसी न्याले में नहीं जा सकते हैं अर्था इसको कानूनी अधिकार नहीं है यानि कानूनी अधिकार लागु कराने संबंधित नहीं है यानि अगर निती निर्देशक्तत में जो कहा गया है अगर राज उसको लागु नहीं करता है तो हम उसे लागु करवाने के लिए अनुछे 32 में जो कहा गया है मूल अधिकार का अगर हनन होता है तो हम हाई कोट में जा सकते हैं और अनुछे 226 के तहद कहा गया है कि मूल अधिकार का हनन होता है तो हम हाई कोट में जा सकते हैं यानि अनुष्य 32 के तहट हम सुप्रीम कोट यानि उच्टम नयाले में जा सकتे हैं और अनुष्य 226 के तहट हाईकोट यानि उच्छ नयाले में जा सकते हैं प्रंतु यहां इसको लागो करवाने के लिए और थातनितिर्द tox सत्तत को लाग करवाने के लिए हम किसी न्यालय में नहीं जा सकते हैं यह आयर्लेंड के समिधान से लिया गया है इसमें कल्यानकारी विकास की बात की गई है यानि कल्यानकारी विकास का अर्थ है कि ब्यक्ति को समाजिक आर्थिक राजनीति द्रिष्टी से समान अधिकार यानि किसी भी विक्ति के साथ जाती लिंग धर्म आधिक अधार पर यहां भी भेद भाव नहीं किया जा सकता है अब हम एक एक अनुशेद को इसके तहट देखेंगे अनुशेद 36 में राज की परिभासा दिया गया है और कहा गया है कि राज की क्या-क्या कर्तब होंगे यानि विधान सभा के विधान मंडल के क्या-क्या कर्तब होंगे इसके बारे में कहा गया है जो अनुशेद 12 में मौलिक अधिकार के तहट कहा गया है भाग 3 में वही यहाँ पे भाग 4 में अनुशेद 36 में कहा गया है मैंने इसके पहले मौलिक अधिकार से संबंधित वीडियो को बनाया था अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट पे जाएए वहाँ पे पहले उस वीडियो को देखीएगा तो आपको यह वीडियो भी समझ में आएगा चुकि मौलिक अधिकार और नितिनिर्दस सब्सक्तत एक दूसरे से जुरे हुए हैं दोनों को एक साथ जब तक आप पढ़ेंगे नहीं तक तक आपको समझ में नहीं आएगा अगला कहा हाँ है कि अनुछी कि 37 कि इसमें कह रहा है कि बीधी के समान बीधी के समझ सभी को समान अधिकार दिया जाएगा यानि राज एसी बिवस्था करेगा ताकि बीधी के समक्षे सभी को समान अधिकार मिले यानि राज को कहा गया है कि आप ऐसी बिवस्था कीजिए ताकि सभी को समान अधिकार मिल सके किसी के साथ आई, संपत्ति, धन, लिंग, जाती के आधार पर भेद भाव न किया जा सके यानि अगर कोई कानून तोरता है और उसी तरह का कानून दूसरा व्यक्ति तोरता है तो दोनों व्यक्ति को एक ही परकार के सजा दी जाएगी न कि अलग-अलग सजा दी जाएगी यही अनुछेद 37 में कहता है आईए अब आगी भी कुछ अनुछेद को देखते हैं अगला अनुछेद है अनुछेद 39 इसमें कहा गया है कि सभी व्यक्ति को कानुण के समान कानुण के समक्ष समान अधिकार दिया जाएगा यानि किसी भी व्यक्ति को अनुछेद 38 में कहा गया है कि किसी व्यक्ति के साथ आये सम्पत्ति आधिके आधार पर भीद भाव यानि आउसर नहीं किया जाएगा अनुछेद 38 कहता है कि राज जो है समाजिक आर्थिक राजनितिक आधार पर किसी के साथ भीद भाव नहीं करेगा न आये के आधार पर करेगा न सम्पत्ति के आधार पर करेगा न लीम न जन्म न धर्म के आधार पर सभी को समान अधिकार दिया जाएगा अनुछे 49 इसमें कहा गया है कि यदि कोई कानून का उलंगन करता है और उसे बिधी प्यवसाय कियाव सकता है तो उसको नियाय निर्नय के लिए निसुल विधिक सहायता दी जाएगी यानि उसे अगर वकील क्याव सकता है और उसका वफिस नहीं भर सकता है तो सरकार उसके लिए उसके केस को लड़ने के लिए वकील की विवस्था करेगा जिसको विधी विवसाय करने वाले ये वकील होते हैं उनके बारे में कहा गया है कि निसूल के वीधी उपलब्धे कराना इसके अलावा समान कार करने पर समान बेतन की बेवस्था इसी में कहा गया है बच्चो के स्वास्थ की उचित देख भार इसी के तहत कहा गया है सार्वजनिक संपत्ति का समान वीतरन यानि जो सार्वजनिक धन है उसका लाप सभी को मिलना चाहिए यानि यहां चार बाते कही गई है और यह ब्यालीस्वा सम्मिधान शन्सोधन उन्हें 176 के तहर कहा गया कि इसमें जोरा गया है और इसमें कहा गया कि निसुल्क बीधी की सुरक्षा यानि कानूनी सहायता दी जाएगी यहां बीधी उपलाद कराने का और्थ है कानूनी सहायता ठीक है दूसरे में कहा गया है कि समान कार के लिए समान बेतन दिया जाएगा ऐसा नहीं है कि महिला पुरूस एगर एक ही काम कर रहे है तो उनको हम अलग-अलग बेतन देंगे यह नहीं होना चाहिए तीसरा में कहा गया है कि बच्चों के स्वास्त के लिए राज जो है उचित परवंद करेगा और चोथा कहा गया है कि सार्जनिक संपत्ती जो है यानि सार्जनिक जो धन है उसका समान वित्रन होना चाहिए यानि लोगों के कल्यान के लिए होना चाहिए न कि जाती धर्म लिंग के अधार पर अंतर करके उसका उप्योंग होना चाहिए ये बात अनुछिद 49 में कहा गया है अगला अनुछिद 40 है इसमें पंचायती राज के गठन की बात की गई है कि राज जो है राज पंचायत का गठन करेगा आप भी जानते हैं कि पंचायत ग्रामीन विकास में काफी सहायता करता है यानि लोकल एडिनेस्टेशन लोकल प्रसासन को पंचायत के तहत ही देखा जाता है यहां कहा गया है कि परतेक राज अपने यहां लोकल प्रसासन के विकास के लिए पंचायत की विवस्था करेगा तथा उनको उचित सहायता देगा यानि उनके लिए वित परवंद कराएगा राज वित आयोग उनके लिए वित का परवंद करता है क्योंकि वहां भी चुना होता है पांच साल के लिए जो हम पंचायत पढ़ाएंगे तो डीटेल में पढ़ाएंगे यहां केवल यह जान ये की समझेद में क्या कहा गया है अगला अंच्छिद है कि फोटीवन कि इसमें कहा गया है कि काम पाने काम पाने सिक्छा पाने इसके अलाबा लोग कल्यां कारी कारे अर्थात बिमार व्यक्ति को सहायता करना बूढे व्यक्ति को सहायता करना राजिका करतब्य है इसमें कहा गया है कि परतेग व्यक्ति को काम पाने का अधिकार है सिक्छा पाने का अधिकार है इसके अलाबा अगर कोई बिमार व्यक्ति है कोई बुढ़ा व्यक्ति है, कोई असहाई व्यक्ति है, तो उसकी सहायता राज करेगा, इसमें इस अंशिर में यही कहा गया है, अंशिर 42, इसमें कहा गया है, कि काम करने के अस्थान का उचित प्रवंध हो, इसके अलावा प्रोसूती सहायता राज द्वारा किया जाएगा, इसमें कहा गया, अंशिर 41 में हम देखे, कि काम पाने का अदिकार है, अब इस अंशिर 42 में कहा गया, कि काम जहां वो अव्यक्ति करेगा, वहाँ पर उसके स्वास्त को देखते हुए, वहाँ उचित ब्यवस्था हो, ताकि किसी परकार का अप्रिये घटना नव घटे, उसके जान माल की हानी नव, इसी में कहा गया है, कि जो गर्वती महिलाएं हैं, उसकी देखभाल करने के लिए राज बेवस्था करेगा, इसी लिए आप देखते हैं कि आगनवारी केदर जो है, जो गर्वती महिलाएं हैं, उनके पोशन की बिवस्था करता है, और उसको जो है, राज जो है, धन यानि फंडिंग उपलब्ध कराता है, ये बात अंचित 42 में कहा गया, अंचित 43, इसमें कहा गया कि काम करने वाले ब्यक्ति को उचित बेतन मिले, यहां कहा गया है कि जो ब्यक्ति काम कर रहा है, उसको उस समय जो उस काम के लिए धन निर्धारित किया गया है, वही उसको धन मिलना चाहिए यानि रुपया मिलना चाहिए यह नहीं कि काम कर रहा है वह 8 घंटा और बेतन उसको मिले 4 घंटे का इसके अलावा महिला पूस में भी उसका भेद किया जाए ऐसा नहीं किया जा सकता है इसके अलावा कुटिर उद्योग धन्धो के विकास की भी विकास की बात की गई यहां कहा गया कि ग्रामी छेत में जो कुटिर उद्योग है छोटे-छोटे कल कर खाने हैं उनके विकास के लिए विलाज काम करेगा छेत 43 हम लोग जान लिए अब हम अनुछेत 44 के बारे में जानते हैं अनुछेत 44 में यह कहा गया है कि एक समान सिविल सहिता की बेवस्था राज्य करेगा राज्य एक समान सिविल सहिता का विकास करेगा यानि राज के परतेग जगा जो प्रसाशन निर्धारित है और उसके तहट जो दंड का प्रधान है वह सभी जगा समान होगा ऐसा नहीं कि कहीं पे अलग है और कहीं अलग है ऐसा विवस्था नहीं होना चाहिए अगला है अन्छेद पैंतालिस इसमें कहा गया है कि राज जो है निसुल्ख सिख्छा की विवस्था छे से चौदा वर्स तक के बालकों के लिए करेगा राज जे मिसुल्ख सिख्छा की विवस्था छे से चौदा वर्स तक के बालकों के लिए करेगा देखिए यह विवस्था सुरू से ही है लेकिन इसको कानूनी अधिकार नहीं था कि कोई व्यक्ती निसुल्ख सिख्छा पाने के लिए कोट का दरवाजा खट खटा आये यानि न सर्वच नयाले और न उच नयाले में आप जा सकते थे बाद में 66 संधान संसोधन 2002 में किया गया और अनुछेद 21 ए में मौलिक अधिकार के तहब यही विवस्था यानि 6 से 14 वर्स्था के बच्चों को निसुल्ख सिख्छा की विवस्था राज करेगा या प्रवधान किया गया और अब हो कानुनी उसको अधिकार दिया गया आगे जो है मौलिक कर्तम में भी अभिवाब को चेज से 14 वर्स्था के बच्चों को निसुल्ख सिख्छा की विवस्था करने का लिए कहा गया यानि दोनों में अंतर है अनुशेद 45 में तो ये बात कहा गया है निसुल्ख सिख्छा की लेकिन इसको कानूनी अधिकार नहीं है किसी भी व्यक्ति को किसी लागू कराने के लिए कोट का दरवजा खट खटा है लेकिन अनुशेद 21-A में उसे कानूनी अधिकार है मौलिक अधिकार के तहट उसे रखा गया है और चैसे रखा संधान संसोदत 2002 के तहट यह प्रधान किया गया कि अब जो है कानूनी अधिकार है कि उसको लागू करवाने के लिए कोट जा सके लेकिन यहां आप खोट जो है हाई कोट या सुप्रीम को नहीं जा सकते हैं अगला है अनुशेत 46 इसमें कहा गया कि अनुशुचित जाती अनुशुचित जन जाती पिछले वर्ग के कल्यान के लिए राजी कारे करेगा अनुशुचित जाती अनुशुचित जन जाती पिछला वर्ग के कल्यान के लिए राज्य कारे करेगा यानि यहाँ पे कहा गया कि जो अनुशुचित जन जाती है यानि SCST पिछला वर्ग OBC तथा जो समाजिक रूप से कमजोर वर्ग है समाजिक आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग आर्थिक रूप से हो गया EWS इकनोमिकल वैकवाट क्लास इकनोमिकल वीकर सेक्षन इड़वेस का अर्थ होता है इकनोमिकल वीकर सेक्षन पिछरा वर्ग यानि OBC अधर वैकवाट क्लास और SC और ST आप जानते ही है अनुसुचित जाती अनुसुचित जन जाती इसके उत्थान के लिए इनके कल्यान के लिए राज कारे करेगा अर्थात सरकारी नौक्री में आरक्षन प्राइवेट सेक्टर में भी आरक्षन उचे उचे पदो पर भी आरक्षन कर सकता है जो हम अनुशित 16 में हम पढ़ाय थे अनुशिद 18 में इसके बारे में अनुशिद 15 में इसके बारे में हम चर्चा भी किये हैं मौलिक अधिकार के तहट यहां भी उनको यह अधिकार दिया गया है अगला है अनुशिद सै तालिस इसमें मानक द्रब नसीले दबाओं मादक पेपदार्थ जो भ्यक्ति के लिए हानिकारख हो ड्रॉक्स यानि दबा परतिबंद करने का अधिकार है इसलिए इसी का उप्योग कर नितिस कुमार ने सराप को बंद कर दिया बिहार में ठीक है इसी अनुशिद का उप्योग किया गया इसमें मादक द्रग ड्रक्स हानि कारक पदार्थ पर प्रतिबंद लगाने का अधिकार राज को दिया गया काहा गया कि राज को अधिकार है कि जो मादक द्रग है पेपदार्थ है दवा है ड्रक्स है सराब है जितने भी गुटका है पानमसाला है सिक्रेट है खहनी है उन सबी को राज जो है व्यप्ति के हीत में न देखते हुए परतिबंद लगा सकता है जुर्माना लगा सकता है सजा दिया जा सकता है या प्रधान राज कर सकता है अगला अनुशिद है 48 अनुशिद अर्टाली के तहत कहा गया है कि राज गाए बच्छरा दुधारू पसु के बली पर प्रतिबंद लगाएगा इसके अलाबा दुधारी दिया गया है कि जो दुधारू पसु है अगला है अनुशिद अनुशिद अनुशास इसमें कहा गया है कि राश्टिय असमारग असमारग की सुरक्छा का उचित प्रबंध राज्य करेगा राश्टिय असमारग कर्थ है कि जो हमारा धरोहर है चाहे लाल खिला है कुतो मिनार है ताज महल है इत्यादी को सुरक्छित किया जाएगा उसको कोई हानी न पहुंचाए अगर कोई हानी पहुंचाता है तो उसके लिए दंडे का प्रधान किया गया है अनुशिद पचास इसमें कहा गया है कि राज जो है न्याएपालिका से कारेपालिका को अलब करेगा अर्थात न्याएपालिका से कारेपालिका को अलग करना यानि यहां नियाय पलका का अलग काम होगा और कारिक पलका का अलग काम होगा ऐसा नहीं है कि दोनों जो है एक दूसरे के कामों में दखल अंधाजी करेंगे ज्यादा इसके लिए अलग अलग विवस्था के बात की गई लेकिन जब कारिक पालिका ऐसा काम करता है जो न्याय उच्छित नहीं है तब न्याय पालिका जो है उसमें हस्ताछेप जरूर करता है लेकिन यहां अलग करने की बाद की गई है अगला है अनुशेद 51 इसमें कहा गया है कि अंतरास्टिय संबंध हो अंतरास्टिय बिवाद हो आदि का सांती पुन समधान करना अंतरास्टिय जो समझहोते हुए है उसको लागू करना या राजिका करतब होगा अंतरास्टिय समझहोतो अंतरास्टिय बिवादो का सांती पुन समाधान राज्य करेला यानि जो दूसरे देश से हमारा जो समझहोता होता है चाहे वसीमा बिवाद हो चाहे आर्थिक छेतर में हो चाहे समाजिक छेतर में हो चाहे धार्मिक छेतर में हो तो वैसे समझहोते यानि ट्रिटी जो किया गया है उसको लागू करना अगर बिवाद है दूसरे देश से तो उसका सांती पूर्ण उसका समधान करना ये राज्य का करतब बैद दोस्तो निती निवदेशकतत को भाग चार के तहत रखा गया है और इसमें अनुछित 36 से लेकर अनुछित 51 तब समाहित किया गया है हमने परतीक अनुछित को बारी बारी से एकेकर समझा है जाना है इससे जो है आपको बिविन एक्जाम में चाहे बाब BPSC हो सरसटवी हो या आरसटवी हो UPPCS हो बिहार दरोगा हो बिहार पुलिस हो बिहार टीचर हो या कोई भी अन एक्जाम हो UPSC हो यहां से प्रस्ण जो है आपकी एक से दो देखने को मिलते हैं आप जो है मैंने मौलिक अधिकार को भी पराया है जो भाग तीन के तहत हैं इससे पहले मैंने उससे संबंधित भी दो पार्ट में वीडियो लाया था आप उसको भी जाकर जरूर देखिएगा चुकि मौलिक अधिकार नितिन निर्दसक्तव और मौलिक कर्तव एक दोसरे से जुड़े हुए है जब तब तीनों वीडियो एक साथ नहीं देखेंगे आपको पूरा लाब नहीं मिलेगा मेरे प्लेलिस्ट पर एर लेवल है आप जाकर उसे जरूर देखिएगा लास्ट में हम यही कहेंगे अच्छा लगे लायक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजेगा धन्मान बाइब बाइब